हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल एक एगरी कल्चर क्लासेस पर आज हम लेकर आएं वेसी एगरी कल्चर सेकंड सेमेस्टर का फंडा मेंटल आफ एंटमोलोजी फर्ष्ट का पेपर का सलूसन जो अभी अभी हुआ है तो अपना अपना सब लोग कोश्चन मिला लेजिए आज के हमारा विकुलेट सेरी जह है ए तो चलिए शुरू करते हैं आए देखते हैं आज का हमारा पहला कोश्चन है कीट सब्द की उत्पत किस से हुई है तो कीट की सब्द की उत्पत लेटिन सब्द से हुई है अगला कोश्चन हमारा मकडी किस वर्ग के अंतरगत आती है तो मकडी अरेक निडा के अंतरगत आती है अगला कोश्चन हमारा कोश्चन नमर तेन कीटों में कितने पंक पाये जाते हैं तो वैस्क कीटों के उधर में कितने पैर पाये जाते हैं तो वैस्क कीटों के उधर में तीन जोड़ी पैर पाये जाते हैं इसका अफसन नमबर सी राइट हो जाएगा अगला क्वेशन है हमारा छे नमबर इनमें कौन बाहकंकाल की सबसे उपरी परत है तो क्यूटिकुलीन बाह पैंपू डरमज कीटिकल स्डावित करता है इसका आप्सिन नमबर सी राइट हो जाए का अगला क्यूंचन नमबर है पस्चोन मुख्य सिर्फ पाया जाता है तो या है बग में पाया जाता है। इसका अपस्वाने के सिर का सबसे प्रिष्टी है। तो इसका अपस्वानन दीमक में पाई जाती है। ईसका अफस्वाननो हो जाएगा। अगला ला is इसका आपसर नमबर A राइट हो जाएगा कुछन नमबर A राइट हो जाएगा कोछन नमबर 16 है इस पंजाकार मुखांक तितली में पाई जाता है इसका आपसन नमबर C राइट हो जाएगा कुश्चन नमबर 17 है चुभोने वा चूसने वाले मुखांग किसमें पाए जाते हैं चुभोने वा चूसने वाले मुखांग ये तीनों में पाए जाते हैं माहु में नमर B प्रिमेंटम किस से संबंदीट है तो प्रिमेंटम लेबियम से संबंदीट है क्विश्चन में पंक वच्छ के उपांग होते हैं इसका आप्स– ie भी राइट हो जाएगा कुश्चन नमर 20 है ट्रोक एंटर किसका भाग है तो ट्रोक एंटर पायर का भाग होता है इसका अफसर नमर सी राइट हो जाएगा कुश्चन नमर 21 है टिड़े के कूदने वाले पैर है तो टिड़े के कूदने वाले पैर पस्च पाद होते हैं इसका अफसर नमबर C राइट हो जाएगा अगला कॉस्चन हमारा 22 नमबर हेमेलाइटरा पंक किस में पाया जाता है तो हेमेलाइटरा पंक बग में पाया जाता है इसका अफसर नमबर A राइट हो जाएगा अगला कॉस्चन हमारा 23 नमबर है कीटों के पंक में कितने कोंड पाये जाते हैं तो कीटों के पंक में तीन कोंड पाये जाते हैं आफसे नमबर B राइट हो जाएगा अगला कुशन नमबरा 24 नमबर है सबसे आगे वाली प्रमुक सिरा है सबसे आगे वाली प्रमुक सिरा कोस्ठा है इसका आफसे नमबर A राइट हो जाएगा कुशन नमबर 25 से हेमिलाई पंक समयोजी उपकरण किस में पाया जाता है तो हेमिलाई पंक समयोजी उपकरण मदवक्षी में पाया जाता है इसका आफसे नमबर D राइट हो जाएगा कोशन नमबर 26 है किस कीट में पंक सेयोजी उपकरन नहीं पाया जाता है तो यह सलब में नहीं पाया जाता है इसका अफसन नमबर C राइट हो जाएगा कोशन नमबर 27 है टिड़े का उधर कितने खंडों से बना होता है तिड़े का उधर 10 खंड से बना होता है क्वेशन नमबर C राइट हो जाएगा किस कीट में अंड रोपक डंक में परिवर्तित हो जाता है तो इसका आफसन नमबर A राइट हो जाएगा बग या मतकुर अगला क्वेशन नमबर 29 नमबर है वह सिरा जो दो लंबा कार सिराओं को जोड़ती है कहलाती है तो इसका अपसर नमर B राइट हो जाएगा आड़ी सिराग अगला कॉस्चिन हमारा तीस नमर गिजर्ड किसका भाग है तो गिजर्ड मध प्रणाली का भाग होता है इसका अपसर नमर B राइट हो जाएगा अगला क्वेशन नमारा एकतिस नमबर पेरी ट्रोफिक जिली किसमें अनफसित होती है इसका अफसे नमबर डी राइट हो जाएगा उपर दूमें से कोई नहीं अगला क्वेशन नमारा 32 नमबर है भोजन का पाचनवा आउसोषन कहा होता है तो बोजन का पाच्छन वाव सोचल मध्ध परणाली में होता है इसका अपस्ट नमबर B राइट हो जाएगा कुशन नमर 33 से पस्ट परणाली को यह भी कहा जाता है तो पस्ट परणाली को प्रोक्टोडियम कहा जाता है इसका अफसर नमबर A राइट हो जाएगा अगला कोशन नमारा 34 नमबर है कीटों में उतसरजन किसके दोरा होता है तो कीटों में उतसरजन मेलफीगियन टीबुल्स के कारण होता है अगला कोशन नमारा 35 नमबर है कीटों में प्रमुख रक्त सरकरा है तो मुझत कोषिखाओं को निगलने वाली रगत कोषिखाओं फेगो साइड कलाती है इसका आपसट नमर B-RYट हो जाएगा अगला कुशन ओमारा सिऊंटिस नमर अफरेंट नियूरान को जहा भी कहा जाता है किटों का ब्रेन कितने भागों में बटा होता है किटों का ब्रेन तीन भागों में बटा होता है किटों का ब्रेन तीन भागों में बटा होता है किटों में तंत्रिका कार्ड इस्थित होता है किटों में तंत्रिका कार्ड उधरी होता है उस अफसन नमबर B राइट हो जाएगा कुश्चन नमबर 40 है नर कीटों में कितने वर्षन पाय जाते हैं तो इसका अफसन नमबर A राइट हो जाएगा एक अगला कुश्चन नमबर 41 नमबर काउन एक मादा जनन तंतर का भाग है तो इसका अफ्वसर नमबर C right हो जाएगा O-Viduct इसका अफ्याज नमबर C right हो जाएगा O-Viduct कोश्य नमबर 34 है ट्रेखील तंत्र संबन्दित है इसका अफ्वसर नमबर D right हो जाएगा अगला कोश्व नमारा 45 नमर टिड़े में किस प्रकार की स्वां सरंधर विवस्था पाई जाती है तो टिड़े में होलो निवस्टिक स्वां सरंधर विवस्था पाई जाती है इसका अपस्व नमर भी राइट हो जाएगा क्वेशन नमर 46 है जिस सक ले राइट पर स्वां सरंध इस्थित होता है उसे क्या गयते हैं तो उसे इसका अंजर हमें मिला नहीं है आप लोगों को पता हो तो कमेंट बाक्स में जरूर बताएं अगला क्वेशन नमर 47 है पूर्ण रूपांतरण में कितनी अवस्थाएं पाई जाती है तो पूर्ण रूपांतरण में चार अवस्थाएं पाई जाती है इसका अपसन नमर B राइट हो जाएगा कुशन नमबर 48 है C आकरति वाले ग्रब कहलाते हैं तो C आकरति वाले ग्रब कंपो डी फॉर्म कहलाते हैं इसका अफसन नमबर B राइट हो जाएगा कुशन नमबर 49 है कैटर पिलर में कितने उधरी पाद पाए जाते हैं तो इसमें पांस जोड़ी उधरी पाद पाया जाते हैं इसका अफसन नमबर C राइट हो जाएगा 50 नमबर है कुशन मैगट में कितने पैर पाया जाते हैं तो मैगट में तीन जोड़ी पैर पाया जाते हैं इसका अफसन नमबर C राइट हो जाएगा अगला कोशन हमारा वर्गी खंड की मूल इकाई है तो वर्गी खंड की मूल इकाई इस पसीज होती है इसका अफसर नमर डी राइट हो जाएगा अगला कोशन हमारा बावन नमर दो निर्मोचन के बीच के अंतराल को बहते हैं को इसका ग्रब कहते हैं इसका आफंसने मेरें रायट हो जाएगा अगला क्वस्चन है हमारा चमण नंबर माहूं किस गड़ के अंतरगत आता है तो माहूं हमीप्टेरा के अंतरगत आता है क्वस्चन नंबर इसका आफंसन नंबर सी राइट हो जाएगा अगला कुछ नमारा चापन नमर पिढ़-किस गड़ के अंतरगध आता है तो अगला कुछ पाटान नमबर नहीं लिखित में से कौन समाजी कीट है तो समाझी कीट होता है सि carried out OLook data नमर बी-अगला चना का फली बेदग किसको तो चना का फली वेधक नक्टूडी के अंतर्गत आता है इसका आपसा नमर ए राइट हो जाएगा अगला कुछने बारा उंसटर्ट नमबर किसी विशेस स्टेडियम में शरीर के रूप को कहा जाता है तो इससे निर्मोग कहा जाता है इसका आपसा नमर ए राइट हो जाएगा क्वेशन नमर साथ है जब उच्छ तापमान के कारण डाइप वाज होता है तो यह कहलाता है तो यह एस्टिवेशन कहलाता है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब तथा सेर जरूरू करें